Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Guys कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं एंड आपकी लाइफ बढ़िया चल रही है। सो गाइस अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like this video. Guys topic है आपका आपके पर्सन की आपकी खामोशी में आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। सो लेट्स सी। देखिए जो मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ आपके पर्सन की एनर्जी में, ठीक है, आप दोनों के बीच में खामोशी, आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। देखिए अवेयरनेस तो है इस पर्सन को आपसे रिलेटेड चीज़ों से रिलेटेड, सेक्रल चक्रा की एनर्जी है, अवेयरनेस है इस पर्सन को, चीज़ें रियलाइज भी होती हैं, समझ में भी आती हैं। इस पर्सन का घर बन रहा हो सकता है अभी, राइट नाउ ये पर्सन अपना घर बनवा रहे हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं जो एनर्जी फील कर पा रही हूँ इस पर्सन की, इधर पर नज़र आता है कि आपके पर्सन को बार बार इस तरीके के इंट्यूशंस आते हैं, इस तरीके के ड्रीम्स आते हैं कि आप दोनों डेस्टाइंड पार्टनर हो, आप दोनों एक दूसरे की डेस्टिनी में लिखे हुए हो, ठीक है, आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हुए हो। इस तरीके के मैसेजेस इस पर्सन को मिलते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि अगर कोई इंसान दूसरे व्यक्ति के साथ है और किसी और की डेस्टिनी में लिखा हो, ठीक है, ऐसा ज़रूर हो सकता है, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। ये डिपेंड करता है कर्मास के ऊपर, ठीक है, ये सारी चीज़ें कर्मा के ऊपर निर्भर करती हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक इंसान आज किसी और के साथ है वो किसी और की डेस्टिनी में नहीं हो सकता, ये डिपेंड करता है कर्मा के ऊपर। अगर उन लोगों के लिए स्पेशली जो डिवाइनली गाइडेड जर्नी में है, ठीक है, तो आपके पर्सन हो कहीं पर भी, भी किसी भी सिचुएशन में हो, किसी भी आ, इन, आ, किसी भी स्थिति में हो, इस पर्सन को पता नहीं क्यों इस तरीके की अवेयरनेस है, इस पर्सन को लगातार इस तरीके के इंट्यूशंस आते हैं, इस तरीके की चीज़ें इस पर्सन को समझ में आती है कि आप दोनों एक दूसरे की डेस्टिनी में हो, आप दोनों डेस्टाइंड PARTNER हो। राइट नाउ ये अपने घर बनाने में, अपनी फैमिली को टाइम देने में, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने में चीज़ें कर रहे हैं। मतलब यहाँ पर ऐसा है कि घर बनाना, ठीक है, फैमिली को टाइम देना, ये सारी चीज़ें इस पर्सन की ज़िंदगी में चल रही हैं। लेकिन साइड बाई साइड आप चल रहे हो जहाँ पर आप इस पर्सन के दिमाग में लगातार ऐसे चल रहे हो कि आप इस पर्सन की डेस्टिनी में हो, आप दोनों एक दूसरे के लिए डेस्टाइंड हो। आपके पर्सन आपको देख रहे हैं, आपको आपकी लाइफ को ऑब्जर्व करते हैं तो उनको लगता है कि काफ़ी हद तक बैलेंस कर लिया है आपने, बहुत हद तक बैलेंस हो चुके हो। लाइक अब आप इस पर्सन को मैसेज नहीं करते, बहुत ज़्यादा कॉल नहीं करते, इस पर्सन को बहुत ज़्यादा परेशान नहीं करते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें जब आप करने लगे हो तो इनको लगता है कि काफ़ी नहीं बहुत ज़्यादा बैलेंस आपके अंदर आ गया, इतने बैलेंस, इतने बैलेंस इंसान आप रहे नहीं हो जितने बैलेंस आप, आप रहने लगे हो। इतना आपने पर्सन को चेज़ किया है, इतना आपने उनको कॉल मैसेज के लिए बोला है, इतना आपने इस पर्सन को you know कहा ये मत करो वो मत करो, यहाँ मैरिज मत करो, वहाँ मैरिज मत करो, मेरे साथ करो, ठीक है। आपने इस पर्सन को लगातार बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश की, लेकिन अब आपने ये सब बंद कर दिया, ठीक है। आपने लेट गो कर दिया, फ्री कर दिया चीज़ों को। यूनिवर्स का बहुत अच्छा लॉ है कि जो भी चीज़ आपके लिए बनी होगी ना, उसे आपसे कोई छीन कर नहीं ले जा सकता, उसे फ्री छोड़ दो, ठीक है। उसे फ्री छोड़ दो, जो आपका है उसे छीन कर कोई लेकर नहीं जा सकता। अगर वो आपका है तो घूम फिर के आपकी तरफ वापस लौट कर आएगा, और अगर आपका नहीं है और आप उसे कितना भी कैद करके कोशिश कर लें, आप उसे चार दीवारी में ताला मार के अंदर रखने की भी कोशिश कर, अगर वो आपका नहीं है तो वो खिड़की से भाग जाएगा, ठीक है। खिड़की भी नहीं होगी ना तो वो कैसे भी भाग जाएगा, उसे कोई निकालने आ जाएगा कुछ भी, लेकिन वो भाग जाएगा, वो आपकी लाइफ में नहीं रुकेगा, क्योंकि वो आपके लिए नहीं बना है, वो चीज़ आपके लिए डेस्टाइंड नहीं है। और जो आपके लिए डेस्टाइंड है उसे आप फ्री छोड़ दीजिए, करोड़ों की भी भीड़ में वो you know up, अपने आप थोड़ी देर भटकेगा, घूमेगा, वापस आ जाएगा आपकी लाइफ, क्योंकि वो आपके लिए डेस्टाइंड है, ठीक है। तो कुछ चीज़ें, क्योंकि उसके साथ एक ये डेस्टाइंड का मतलब एक चीज़ और होता है, जैसे मान लीजिए आपकी लाइफ के अंदर बहुत सुख लिखा है, आपके, आपकी लाइफ में लिखा है कि आपका, आ, आपकी मैरिड लाइफ बहुत सुखी रहेगी, ठीक है, ये आपके भाग्य में लिखा। अब प्रारब्ध दो तरीके से होता है डियर, एक प्रारब्ध होता है बुरा, एक होता है अच्छा, ठीक है, एक होता है बैड कर्मा, एक होता है गुड कर्मा। तो आपके प्रारब्ध में गुड कर्मा में ये लिखा है कि आपकी मैरिज बहुत अच्छे इंसान से होगी और मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, आपके प्रारब्ध में गुड कर्मा में लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो कर्मा बना हुआ है उस इंसान के साथ आपका, ठीक है। तो अगर वो आपकी लाइफ के लिए लिखा हुआ है तो आप उसे फ्री छोड़ दीजिए, ठीक है। वो घूम फिर के बदल के पूरा चेंज होके ट्रांसफॉर्म होके सब कुछ बढ़िया करके आपकी लाइफ में वापस आएगा, क्योंकि उसके साथ आपका गुड कर्मा लिखा हुआ है। तो आपकी लाइफ में उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपको खुश रखे, खुशियाँ दे, ठीक है। आपका गुड कर्मा है उसके साथ, तो आपको उसके साथ you know वो फील होना ही होना है, राइट।
ऐसे ही बैड कर्मा होता है। अगर किसी व्यक्ति का आपके साथ कोई बैड कर्मा लिखा हुआ है, उसको आपका दुख देना लिखा हुआ है, तो आप उसकी लाइफ के अंदर जाएं या ना जाएं, वो आपकी लाइफ के अंदर आए या ना आए, वो सोशल मीडिया से आपको ट्रिगर करता रहेगा बैठा बैठा, ठीक है, आपको यहाँ वहाँ से ट्रिगर कर देगा, आप उसे सामने देखकर ट्रिगर हो जाएंगे, ठीक है। मतलब अगर उस व्यक्ति के थ्रू आपके जीवन में दुख लिखा हुआ है तो जब तक वो कर्मा कंप्लीट नहीं हो जाता, वो आपकी लाइफ के अंदर आ, अंदर बाहर अंदर बाहर चक्कर काटता रहेगा, लेकिन वो आपकी लाइफ से जाएगा नहीं, तब तक नहीं जाएगा जब तक कि वो आपके सारे कार्मिक ट्रिगर्स सरफेस ना करे, जब तक वो आपको इतने कर्मा ट्रिगर्स दे ना दे, ठीक है, क्योंकि उसके साथ आपका बैड कर्मा है, ठीक है। वो जितनी बार आपकी लाइफ से बाहर जाएगा घूम फिर के वापस आ जाएगा, क्यों? क्योंकि वो कर्मा काटना है आपको, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा, वो आपको काटना ही है, ठीक है। तो आप उससे बच नहीं सकते। हाँ, एक चीज़ होती है, जब आप स्पिरिचुअली अवेकन होने लगते हैं तो आप डेफिनेटली बैड बैड कर्मास को अट्रैक्ट नहीं करते हैं। तो अगर आप अवेयरनेस के साथ ज़िंदगी जिएं तो ऐसे लोगों को आप कट ऑफ करते हैं ज़िंदगी से, ठीक है, आप क्योंकि आप अपने लेसन्स को लर्न कर लेते हैं। लेकिन जो लेसन्स लर्न नहीं कर पाते या स्पिरिचुअली अवेकन नहीं होते, वो बार बार ऐसी गोल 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 साइकिल में घूमते रहते हैं और वो इंसान परमानेंट ना तो उनकी लाइफ में टिकता है ना जाता है। जाता इसलिए नहीं है क्योंकि उसको आपको लेसन सिखाने हैं, उसको आपकी लाइफ में अभी आपका कर्मा देना बाकी है, ठीक है। तो वो आएगा, आप उसे आने देंगे, आप उसे रोक भी नहीं पाएंगे, ठीक है, और वो आपको सिखाएगा और फिर से चला जाएगा, फिर आ जाएगा, ठीक है। और जब तक आपको ऐसी परेशान करेगा जब तक कि उसके साथ आपका सोल कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक ना हो जाए, ठीक है, वो साइकिल कंप्लीट ना हो जाए। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो इसी तरीके से आपके पर्सन की स्थिति कुछ भी क्यों ना हो, अभी वो कहीं पर भी क्यों ना हो, फिर भी जैसे सोल कॉलिंग है, आप दोनों एक दूसरे की डेस्टिनी में लिखे हुए हैं। यहाँ पर कार्ड आ रहा है स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का, चूज वाइजली का। तो आपके जो पर्सन है, पहले इनको ये अकल नहीं थी कि इनको चीज़ों को चूज़ कैसे करना है, चॉइसेस कैसे बनानी है, ठीक है, अपनी लाइफ के अंदर कैसे चूज़ किया जाता है राइट पाथ, ठीक है। ये मैंने पहले भी आपको गाइड किया हुआ है कि राइट पाथ वही इंसान चूज़ कर सकता है जिसके पास स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ अच्छी खासी हो, मतलब स्पिरिचुअली जो मैच्योर इंसान हो वो राइट और रॉन्ग में अच्छे तरीके से डिसीजन ले सकता है, ठीक है। अदरवाइज लोग या तो डर को चुनते हैं या डिज़ायर को चुनते हैं या फिर कंडीशनिंग को चुनते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आपके जो पर्सन है इनके अंदर वो स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आ रहा है कि ये राइट को राइट, रॉन्ग को रॉन्ग बोले, राइट पाथ ही चूज़ करे, रॉन्ग को चूज़ ना करे, क्योंकि बहुत डंडे पड़ते हैं। रॉन्ग पाथ चूज़ करने के बाद यूनिवर्स इतनी मार देता है कि आप सोच नहीं सकते। जैसे मान लीजिए आप स्पिरिचुअल जर्नी का पार्ट है, तो क्या करेगा वो, एक बार आपको यूनिवर्स एक मौका देगा कि आप एक डिसीजन लो, ठीक है, और आपको you know आपसे कहेगा कि आपका मतलब आपको टेस्ट करने की कोशिश करेगा। अब फर्स्ट टाइम में तो सबको इतनी अवेयरनेस होती नहीं है, तो फर्स्ट टाइम में ऑब्वियसली बात है इंसान अपने ईगो में रहता है, इंसान अपने घमंड में, गुस्से में, ठीक है, और हर चीज़ में उसको पड़ा रहता है कि मैं तो ऐसे ही कहूँ, मैं तो ऐसे ही करूँगा। तो पहली बार में वो गलती करता ही करता है।
ठीक, अब यूनिवर्स यहाँ से कहते हैं जैसे ही तुम गलती करोगे वैसे ही तुमको एक साइकिल में घुमाकर तुमको अच्छी माल लगाएगा, ठीक है। माल लगाने का मतलब समझाएगा तुमको कि तुमसे गलत हुआ है। सेकंड टाइम में फिर तुम्हें वहीं पे ले जाके खड़ा कर देगा उसी क्रॉस रोड पे, और फिर आप कहेगा इस बार फिर से चूज़ करो। इस बार फिर अगर आपने कहा कि नहीं यार मुझे तो यही इंसान चाहिए, मुझे तो यही चीज़ चाहिए, मुझे फिर से आपको साइकिल में घुमा देगा, फिर से आपको उतना ही पेन देगा, ठीक है। तीसरी बार फिर से कहेगा वहीं पर खड़ा करके कि अब चूज़ करो। जब तक आपको ऐसी गोल गोल घुमाएगा जब तक कि आप सही तरीके से चूज़ करना नहीं सीख जाते, अपनी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ में डिसीजन लेना नहीं सीख जाते, अपने आप को प्रायोरिटी बनाना नहीं सीख जाते, अपने लिए स्टैंड लेना नहीं सीख जाते, जब तक आप सेल्फ एक्सेप्टेंस में नहीं आ जाते, ऐसे ही रहोगे। ये स्पिरिचुअल जर्नी में मतलब मैं स्पिरिचुअल जर्नी में ये होता ही होता है, ठीक है, सभी के साथ होता है। अब ऐसे लोग बहुत लंबा टाइम ले लेते हैं असेंड होने में। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं अरे यार एक ही बार में सीख गए, अब तो अब सीधा असेंड होंगे, हमें दूसरी बार की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, एक ही बार बहुत था। तो ये चीज़ यहाँ नज़र आ रही है, तो ये चीज़ इस पर्सन के अंदर आ चुकी है। सॉलिट्यूड में तो है, हर्मिट एनर्जी में कोई नहीं है आसपास, लेकिन इस पर्सन के अंदर का पैशन जाग रहा है। यहाँ पर सेक्रल की भी एनर्जी थी, इस पर्सन का लगातार क्रिएटिव साइड बाहर आ रहा है, लगातार इस पर्सन के अंदर पैशन की ऊर्जा आ रही है कि मुझे ये करना है। लाइक इस पर्सन को कभी पॉलिटिशियन बनना था, इस पर्सन को कभी आर्टिस्ट बनना था, कभी इस पर्सन को सिंगर बनना था। इस तरीके का पैशन इस पर्सन का निकल कर आ रहा है कि नहीं मुझे तो ये करना है, मुझे तो ये करना है, मुझे मज़ा आएगा, मैं तो ये करूँगा। खुद खुद को जब अपने आप को हम टाइम देना स्टार्ट करते हैं तो हमको पता है कि हम बहुत स्पेशल हैं। फिर हम अपनी प्रायोरिटी सेट करना स्टार्ट करते हैं कि हम क्या चाहते हैं, हमें क्या करना है, हमें किस चीज़ में मज़ा आता है, हमारा पैशन क्या है। सो ये चीज़ मुझे यहाँ दिखाई दे रही है। इमोशनल लॉस है इस पर्सन का, लेकिन आ, ये पर्सन कमज़ोर नहीं है। इतना यूनिवर्स ने इस पर्सन को समझा दिया कि आप कमज़ोर इंसान नहीं, आपने मान लिया है अपने आप को कमज़ोर, ये आपकी बेवकूफ़ी है। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ निकालो बाहर, ठीक है, तुम कमज़ोर नहीं हो, जस्ट एक्सेप्टेंस की ज़रूरत है। एक्सेप्ट ये करना है कि तुम अपनी लाइफ के अंदर कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी पा सकते हो, ठीक है। तो ये इस पर्सन की एनर्जी, अभी आप दोनों के बीच में खामोशी ज़रूर है, पर इस तरह की चीज़ें चल रही हैं आप दोनों के बीच में, राइट, जो मैं देख पा रही हूँ। इस पर्सन की एनर्जी में फ़िलहाल ये भी नज़र आता है, पेज की एनर्जी है। यूनिवर्स ने इस पर्सन साफ बोल रखा है कि आपको अपनी सारी इमेच्योरिटी छोड़नी होगी। चलो बहुत हो गया, ठीक है, जितना भी आप आज तक इमेच्योर जिए हो, इमेच्योर काम किए हैं, इमेच्योरिटी दिखाई है, जितना ईगो दिखाया है, जितनी हरकतें की हैं, ठीक है, जितनी अपनी लाइफ में बर्बादियाँ की हैं, वो सब आप छोड़ दो, ठीक है। इस पर्सन की एनर्जी है ये, और इस पर्सन से कहा जा रहा है कि आप थोड़ा सा मैच्योर हो जाओ अगर चाहते हो लाइफ के अंदर बहुत अच्छी ज़िंदगी, बहुत अच्छी लाइफ, ठीक है, एक नई लाइफ, एक फुलफिलमेंट लाइफ, ठीक है, एक ऐसी लाइफ जहाँ पर आप बहुत खुश रहें, आपकी सारी ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, सब कुछ बहुत अच्छा हो जाए। तो अपने आप को परिवर्तित करो। देखो यूनिवर्स और प्रकृति सबको एक मौका ज़रूर देती है बदलने का। अब अगर आप उसी को मतलब एक बार मैंने श्री हरि का ना एक, एक यू नो जब मेरी जर्नी ट्रांसफॉर्मेशन की जर्नी चल रही थी तो श्री हरि का ना एक स्टेटस मेरी स्क्रीन पर बार बार आता था जिसमें वो ऐसा बोला करते थे कि जो विधाता है वो भाग्य बदलने का मौका सबको देता है, एक बार सबको देता है, ठीक है। अब मनुष्य अगर अपने अहंकार में उस उस मौके को भी ठुकरा दे तो इससे बड़ा दुर्भाग्य नहीं कोई हो सकता है। इसका अर्थ होता है कि वो आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन, स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ, आपकी डेस्टिनी को चेंज कर सकता है, आपकी हीलिंग आपकी डेस्टिनी चेंज कर सकती है, आपका भाग्य बदल सकता है। लेकिन इस वक्त भी अगर आप दूसरों को ब्लेम करते रहेंगे, अपनी चीज़ों का दोष दूसरों पर डालते रहेंगे, अपने अंदर एक परिवर्तन नहीं करेंगे, अपने अंदर कोई शेडो वर्क नहीं करेंगे, अपने अंदर कुछ नहीं सीखेंगे, अगर अपने अंदर कोई चेंजेस आप नहीं करेंगे तो आप इस मौके को गंवा देंगे। और आप क्योंकि आप इस मौके को गंवा देंगे तो आपकी लाइफ में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं आएगा। तो जो आपको प्रारब्ध से, भाग्य से जितना मिलना था उतना ही मिलेगा। आप अपनी डेस्टिनी को कभी चेंज नहीं कर सकते, आप क्रिएटर कभी नहीं बन सकते। और उसको दुर्भाग्य कहते हैं कि जिसे मौका मिले और वो ठुकरा दे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको जब मौका मिल रहा है तो आपको एक्सेप्ट करना है। इस पिछली बार आपने अपने आप को एक्सेप्ट नहीं किया था, लेकिन इस बार आप अपने आप को चुनिए, इस बार अपनी खुश खुशियों को चुनिए, इस बार आप लोगों को खुश करना मत चुनिए, इस बार आप लोगों की प्रायोरिटी में फर्स्ट रहना मत चुनिए, अपनी प्रायोरिटी बनाइए और अपनी आपको प्रायोरिटी पर रखिए, ठीक है। तब जाकर आप अपनी खुशियों तक पहुंचेंगे। और इस बार भी अगर आप ठोकर मारते हैं इस दी गई अपॉर्चुनिटी को, इस दी गई ट्रांसफॉर्मेशन को, तो जैसा आपका प्रारब्ध का भाग्य है, ठीक है, वैसे ही आपका ज़िंदगी भर चलता रहेगा। आपके ज़िंदगी में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। जब चेंजेस नहीं आएंगे तो भाग्य भी चेंज नहीं होगा। जब एनर्जी ही नहीं बदलेगी तो भाग्य कहाँ से बदलेगा। तो फिर रोते रहो कि यूनिवर्स ने मुझे कुछ नहीं दिया, जीवन भर मुझे कुछ प्राप्त नहीं हुआ, ठीक है। सो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो इस तरह की चीज़ें यूनिवर्स ने इस पर्सन को बोली हैं कि अगर आप अपनी लाइफ में अपना भाग्य बदलना चाहते हैं तो अपने कर्मों को बदलिए, अपने आप को चेंज करिए, जो गलतियाँ आज तक आपसे हुई हैं उनको उन, उनके लिए माफ़ी मांगिए, ठीक है, और अवेयरनेस के साथ काम करिए। नेक्स्ट कर्मा ना क्रिएट करें, ठीक है, कभी भी कोई भी काम पीठ पीछे ना करें, नेक्स्ट कर्मा कोई भी क्रिएट ना करें। ये यहाँ पर मैसेज निकल कर आया। गाइज आपसे ये रीडिंग कितनी रेजोनेट करती है मुझे comment section में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.